Good morning, good afternoon, good evening, जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं। मेरा नाम है सचिन यादव और मैं आपका मैथ्स टीचर आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ CLASS-6 की एनसीईआरटी की बुक का ये चैप्टर ALGEBRA और इसकी EXERCISE-11.5 आज हम करने वाले हैं स्टूडेंट्स। लास्ट टाइम हमने आप लोगों को जैसा पता है कि 11.2, 3 और 4 एक सिंगल वीडियो में ख़त्म किया था काफ़ी अच्छी तरीके से, और आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी क्योंकि वीडियोस पे काफ़ी अच्छे लाइक भी थे और बहुत सारे लोगों ने देखा भी है। तो let's start with this. First of all मैं आपको बताऊँगा इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज में किस तरीके से हम ALGEBRA के अंदर बाकी चीज़ों को लाइक सॉल्यूशंस, वैल्यूज़, वेरिएबल को फाइंड करते हैं, उनकी वैल्यूज़ को फाइंड करते हैं या कंपेयर करते हैं, या उसमें ये देखते हैं कि किस इक्वेशन में वेरिएबल है किसमें नहीं, ये सब चीज़ हम किस तरीके से लाइक करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहला क्वेश्चन है state which of the following are equations. बताना है कि इसमें से कौन सी इक्वेशंस है विद वेरिएबल, जिनमें वेरिएबल्स का यूज़ किया गया। और मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था वेरिएबल्स किसको बोलते हैं, एक्स वाई जेड जो होते हैं वो आपके वेरिएबल्स कहलाते हैं। अब बोला give reason to your answer, identify the variable from the questions equations with a variable. Identify करो, अपने अगर रीजन दो और आइडेंटिफाई करो कि कौन से वेरिएबल्स हैं। तो मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ स्टूडेंट्स, रिमेनिंग क्वेश्चन जो होंगे वो आपको खुद करने, ठीक है, सभी तो नहीं कराना पॉसिबल होगा एक सिंगल वीडियो में। तो आप यहाँ पर देखेंगे ए पार्ट दे रखा है 17, मैं आपको बताता हूँ क्या करना है इसमें। एक्स प्लस में 17 इस तरीके से गिवन है। तो उसमें बोला कौन सा वेरिएबल के साथ जो है वो इक्वेशन है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कि ये इक्वेशन तो है क्योंकि इसके दो साइड्स, मैंने आपको बताया जिसके भी दो साइड्स होते हैं वो इक्वेशन होती है। अब इसमें वेरिएबल भी एक आपको दिख रहा है एक्स, तो ये वेरिएबल के साथ इक्वेशन है, ठीक है। तो इसमें यही बोला give reason for your answer and identify the variable from the equation with the variable. तो आपको बताना है because above equation has, above equation has two sides and x as a variable, therefore, therefore it is an equation with variable. इसलिए ये इक्वेशन है वेरिएबल के साथ, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया कि एक इक्वेशन है विद वेरिएबल, क्यों? क्योंकि इसमें एक्स भी है वेरिएबल विद वेरिएबल और साथ में इसके दो साइड्स हैं, तो ये इक्वेशन भी है। मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम कि जिसके दो पक्ष होते हैं, दो साइड्स होती हैं, वो इक्वेशन कहलाती है। अगर हम इसी तरीके से एक क्वेश्चन और लेते हैं, मैं लाइक मैं आपको आई पार्ट दिखाऊं इसका, ये आपका ए पार्ट था, अब हम आई पार्ट देखते हैं। उसमें आप देखिए कहीं पर भी X Y Z P Q R S जैसा कोई भी अल्फाबेट नहीं है, हालाँकि इसके भी दो साइड्स हैं, ठीक है, इस तरीके से इसकी भी दो साइड्स हैं, लेकिन अगर आपने देखा हो तो इसमें कहीं भी इक्वेशन में वेरिएबल नहीं है, तो ये वेरिएबल नहीं है, देखिए आप कहीं पे भी, दैट्स वाई ये इक्वेशन विद वेरिएबल नहीं है। रीज़न आप लिख सकते हैं because it doesn't have any X Y Z और P Q R S type alphabet, therefore it is not a equation, not an equation with variable, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से आप कर लीजिएगा सभी पार्ट, ज़्यादा कुछ है नहीं। सेकंड क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा लगा मुझे, सेकंड क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोल रहे हैं कि कंप्लीट करो एंट्रीज को थर्ड कॉलम में टेबल के साथ और वैल्यू फाइंड करो, ठीक है, और बताओ कि जो सामने वैल्यू दी हुई है वेरिएबल की बॉक्स के अंदर वो सेटिस्फाइड कर रही है इक्वेशन को कि नहीं। सेटिस्फाइड तब करेगी जो वैल्यू सामने आपके गिवन है वही वैल्यू वाई की निकल के आए from the first equation. Like मैं आपको एक करके दिखाता हूँ, आप देखें यहाँ पे टेन वाई बराबर हमें गिवन है एट्टी, ठीक है, कुछ ऐसा गिवन है। तो अगर हम यहाँ से वाई की वैल्यू निकालेंगे तो मैं आपको रूल बताता हूँ, जो चीज़ जो आपको यहाँ पर है, ठीक है, जो नंबर आपका यहाँ पे है लाइक टेन है आपका, उसी नंबर से दोनों तरफ डिवाइड करना है y को अकेले करने के लिए। एट्टी है तो इसको भी हम टेन से डिवाइड करेंगे, क्यों? क्योंकि हमने इसको टेन को डिवाइड करा, लेफ्ट हैंड साइड को हमने टेन से डिवाइड करा तो राइट हैंड साइड को भी टेन से डिवाइड करेंगे। टेन एट द एट्टी हो जाएगा और यहाँ से टेन से टेन फिनिश हो जाएगा, तो y की वैल्यू आ जाएगी एट। इट मीन्स कि y की वैल्यू यहाँ पे एट है और हमें जो गिवन वैल्यू है y की, अगर आप वो देखें तो वो वैल्यू भी y की कितनी है, वो वैल्यू एट है। एट है या टेन है? टेन है। तो जो गिवन वैल्यू वो टेन है और जो हमने निकाली है, जो वैल्यू निकल के आ रही है वो कितनी है, एट है। तो चूंकि both values are not, not same, लिखेंगे both values are not same, same नहीं है, therefore equation, therefore the given equation not satisfied, the given equation not satisfied, not satisfied the question. ये जो गिवन इक्वेशन है क्वेश्चन को सेटिस्फाइड नहीं करती है, ठीक है। इस तरीके से आप लिख लीजिएगा। क्यों मैंने आपको बताया जो वैल्यू सामने दी हुई है और जो वैल्यू है वो सेटिस्फाई नहीं कर लेते। सिमिलरली अगर हम टेन वाई वाला देखें, सेकंड पार्ट देखें उसी क्वेश्चन का, टेन वाई गिवन है बराबर एट्टी है और आपको जो वैल्यू गिवन है वो वाई की कितनी गिवन है, एट गिवन है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ टेन है तो टेन से डिवाइड करेंगे, टेन से टेन खत्म हो जाएगा। यहाँ अगर टेन से आपने डिवाइड किया एल एच एस में तो आर एच एस में भी टेन से डिवाइड करना पड़ेगा एट। तो यहाँ से वाई की वैल्यू एट निकल के आई और जो वैल्यू गिवन है वो भी एट है। तो ये वैल्यू सेम है, बोथ आर सेम, देयरफॉर ये इक्वेशन इसको सेटिस्फाई कर रही है। समझ में आया, कोई दिक्कत? इसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। Pick out the solution from the values given in the bracket, ठीक है, from the values given in the bracket and next to each equation show that the other values do not satisfy the equation. अब आपको बताना ये है कि बाकी की जो वैल्यूज गिवन है वो सेटिस्फाई नहीं कर रही, उसमें से सिर्फ एक वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है। तो देखिए ये क्वेश्चन भी मैं आपको बता रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर थर्ड, फटाफट देखेंगे स्क्रीन पर। बाकी को आई होप आपने नोट कर लिया होगा स्टूडेंट्स, तो वीडियो को पॉज करके अगर नहीं नोट किया है तो एक बार नोट कर लीजिएगा बैक जाके, और मैं आपको करा रहा हूँ आगे क्वेश्चन। फटाफट ये एक्सरसाइज खत्म करेंगे और इसके साथ ही ये चैप्टर भी फिनिश कर लेंगे। जो भी डाउट्स हैं वो डाउट सेशन में लाइव क्लासेस में हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप प्लीज़ लाइव सेशन में मुझसे डिस्कशन करें। आजकल नेटवर्क में थोड़ा इशू आ रहा है बट कोई बात नहीं, आप डायरेक्टली भी पूछ सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि सिर्फ लाइव क्लासेस के दौरान आप पूछ सकते हैं, आप डायरेक्टली वैसे भी पूछ सकते हैं। अब हम बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन में आपको गिवन है five m is equal to sixty. और आपको कुछ वैल्यूज़ गिवन है, वो है ten, five, twelve and fifteen, ये वैल्यूज़ आपको गिवन है, ठीक है। अब आपको बोल रहा है कि अगर m की वैल्यू निकाली जाए यहाँ से तो कितनी हो जाएगी, आपको पता है फाइव से इधर डिवाइड करेंगे, m को सिंगल करने के लिए तो फाइव से इधर से भी डिवाइड करेंगे तो m की वैल्यू निकल जाएगी फाइव ट्वेल्व था, यानी m की वैल्यू हो जाएगी सिक्सटी, सॉरी ट्वेल्व। तो यहाँ से सिर्फ एक वैल्यू ये करेक्ट है, बाकी रिमेनिंग वैल्यूज आर नॉट, क्योंकि यहाँ से m की वैल्यू कितनी निकली है, फाइव, ट्वेल्व निकली है। तो आप यहाँ पर भी लिखेंगे बिकॉज रीजन यहाँ पे लिखेंगे because we get m is equal to twelve, so other values are wrong, other value जो होंगी वो गलत है, वैल्यूज आर रॉन्ग, बस इतना लिखना है स्टेटमेंट में। यही आपको प्रूफ करना था कि बाकी अदर वैल्यू जो है वो रॉन्ग है। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की स्टूडेंट्स। फोर्थ और फिफ्थ जो है वो लगभग लगभग सेम है, ठीक है। फोर्थ के ए बी सी तीन पार्ट है, एक पार्ट मैं बता रहा हूँ, बाकी आप देखेंगे फोर्थ का ए पार्ट देख लीजिए, ठीक है। फोर्थ के ए पार्ट में ये गिवन है कि अगर m प्लस में हम टेन करते हैं, ऊपर m की अलग अलग वैल्यूज दे रखी हैं, मैं उन वैल्यूज़ को चलिए यहाँ पे लिख लेता हूँ। M है यहाँ नीचे m प्लस टेन है, ठीक है। अब बोल रहा है कि m की अलग अलग वैल्यूज है, complete the table and by inspection of the table find the solution to the equation m is equal to ten is equal to sixteen. हमें इक्वेशन ये गिवन है m प्लस में ten is equal to sixteen, ये इक्वेशन है। अब यहाँ से अगर हम m की वैल्यू निकालें तो सिक्सटीन तो यहाँ है ही, टेन इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो m की वैल्यू आ जाएगी सिक्स। अब जब m की वैल्यू सिक्स आ गई है तो ऑटोमेटिकली बाकी वैल्यूज आपको फाइंड करनी है, ठीक है। Complete the table and by inspection of the table find the solution to the equation m is equal to ten is equal to sixteen. तो कितनी होगी वैल्यू आपको ये बतानी है जस्ट। M की वैल्यू उस टाइम के साथ साथ बदल रही है, ठीक है। इसमें दो चीज़ें हो सकती है, या तो एक आपको m, m की वैल्यू यहाँ पे पुट करनी पड़ेगी, या तो फिर ये हो सकता है कि m की वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, बाकी वैल्यूज आपको बतानी है। तो m की वैल्यू अगर हम बदलते हैं ना तो m की वैल्यू वन ले लो, प्लस में यहाँ पे टेन, ये इलेवन हो जाएगा। M की वैल्यू टू ले लो, प्लस में टेन गिवन है साथ में, बराबर यहाँ पे ट्वेल्व हो जाएगा। लेकिन ये सारी वैल्यू सेटिस्फाई नहीं करेंगी, ठीक है। M इज इक्वल टू कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग वैल्यूज आप देख लेंगे, सिक्सटीन के लिए m की वैल्यू सिक्स होनी चाहिए। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो, डाउट हो, आप मेरे से लाइव क्लास में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, have good day. बाकी सभी क्वेश्चन कर लीजिएगा। बाय।